नमस्कार। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे Skimbleshanks the Railway Cat. आपने रुडयार्ड किपलिंग का नाम सुना होगा, उन्होंने एक कविता लिखी है L Envoy the Long Trail. तो ये जो कविता है उसी कविता की पैरोडी है। पैरोडी आप जानते हैं, मतलब एक किसी सीरियस सब्जेक्ट को कॉमिक सब्जेक्ट बना देना, वो पैरोडी होता है। तो यहाँ देखते हैं, ये जो स्किम्बल शैंक है एक कैट का नाम है, मेल कैट है, और ये एक सुपरवाइजर का काम करता है रेलवे में। देखिए, आपको पढ़ के अच्छा लगेगा। There is a whisper down the line at eleven thirty nine. तो देखिए, जब ट्रेन चलती है, ट्रेन जाने वाली है और सुपरवाइज़र ना हो ट्रेन का, तो फिर चारों तरफ अफरा तफरी मचेगी ना, कानाफूसी होगी, विस्पर होगी, लोग कहेंगे अरे भाई सुपरवाइज़र कहाँ है, सुपरवाइज़र कहाँ है, कैसे चलेगी ट्रेन, है ना, सब कुछ कैसे मैनेज होगा, सुपरवाइज़र के बिना कुछ मैनेज नहीं होता। तो देयर इज अ विस्पर, एक फुसफुसावट है डाउन द लाइन, यानी जो रेलवे लाइन है वहां पर एट इलेवन थर्टी नाइन, ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट पर, रात का समय है, सोचिए ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट रात का समय, ट्रेन जाने वाली है और सुपरवाइजर गायब है। When the night mail's ready to depart, when जब द नाइट मेल यानी जो रात को चलने वाली ट्रेन है, मेल रेडी तैयार है, टू डिपार्ट माने प्रस्थान के लिए, जाने के लिए। Saying Skimble where is Skimble, has he gone to hunt the thimble, यानी भैया uh, सब लोग ये कह रहे हैं, फुसफुसा रहे हैं, विस्परिंग कर रहे हैं, Skimble where is Skimble, Skimble कहाँ है, has he gone to hunt the thimble, क्या वो शिकार पर गए हैं क्या। हंट द थिम्बल ये एक गेम होता है जिसमें कोई चिट लिखकर आप छिपा देते हैं, मतलब कई सारे बच्चे मिलकर गेम खेलते हैं, तो एक बच्चे ने दो चार चिट लिखी और छिपा दी, बाकी बच्चे जाकर उनको ढूंढेंगे। तो क्या कोई ऐसा हंट द थिम्बल उस गेम के लिए आता है, तो क्या वो कोई वो ढूंढने गए हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको ढूंढने गए हैं, या कोई सी इंपॉर्टेंट काम से गए हैं, कहाँ गए हैं, है ना, या शिकार पर गए हैं। We must find him and the train can't start, और the train can't start, we must find him, हमें उनको ढूंढना ही पड़ेगा, और अन्यथा the train can't start, train शुरू ही नहीं हो सकती, ट्रेन चल ही नहीं सकती, उनके बिना नहीं चलेगी भाई, सुपरवाइजर के बिना कैसे चलेगी। All the guards and all the porters and the station masters daughters, अब उनको ढूंढने कौन कौन निकला है देखिए, तो सारे तो गार्ड्स, ऑल द गार्ड्स, सारे गार्ड्स निकले हैं, ऑल द पोर्टर्स, पोर्टर कुली होते हैं सामान ढोने वाले, तो सारे कुली उनको ढूंढने निकले हैं, and the station masters daughters, और खुद स्टेशन मास्टर ही नहीं बल्कि ये इतने इंपॉर्टेंट हैं स्किम्बल शैंक्स के उनको ढूंढने के लिए स्टेशन मास्टर की बेटियां तक निकली हैं।
They are searching high and low they are searching वो सारे लोग ढूंढ रहे हैं Skimbleshanks को। ऊपर, नीचे मतलब जहाँ कहीं भी पॉसिबल हो सकता है, वहाँ सभी ढूंढ रहे हैं। सेइंग ये कहते हुए ढूंढ रहे हैं Skimble where is Skimble for unless he is very nimble Skimble कहाँ है स्किम्बल फॉर क्योंकि अनलेस यदि न ही is very nimble नहीं होगा अगर वो वेरी निम्बल बहुत ज़्यादा एक्टिव मतलब क्रियाशील नहीं होगा, जब तक वो काम पर नहीं लगेगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। उसके बिना कुछ नहीं हो सकता, ट्रेन जा ही नहीं सकती। Then the night mail just can't go तो फिर night mail just can't go जा ही नहीं सकती, है ना? जब तक ही is very nimble जब तक कि वो बहुत एक्टिव नहीं होगा, काम पर नहीं लगेगा, क्रियाशील नहीं होगा, तब तक ट्रेन नहीं जा सकती। एट इलेवन फोर्टी टू ग्यारह बजकर बयालीस मिनट पर then the signals nearly due और सिग्नल बिल्कुल ड्यू हो जाता है मतलब सिग्नल देने ही वाली है। ट्रेन का सिग्नल जब ग्रीन होता है तभी तो ट्रेन चलेगी। तो ट्रेन का सिग्नल ड्यू हो जाता है। And the passengers are frantic to a man और जो पैसेंजर्स हैं, जो यात्री हैं आर फ्रेंटिक फ्रेंटिक माने क्रेजी जैसे पागल हो गए हों। टू अ मैन माने हर आदमी। जितने भी पैसेंजर्स वहाँ पर बैठे हैं ट्रेन में, उनमें से हर एक आदमी जैसे पागल हो गया है कि भैया ट्रेन के जाने का टाइम हो गया और Skimbleshanks का पता ही नहीं है। Then Skimble will appear तब फिर स्किम्बल दिखाई देता है। And he will saunter to the rear saunter माने तेजी से जाना और फिर वो तेजी से जाता है टू the rear देखिए फ्रंट का अपोजिट होता है रियर फ्रंट मतलब बिल्कुल आगे का भाग और रियर होता है बिल्कुल पीछे का भाग। तो आगे से पीछे तक वो पूरा मुआयना करता है है ना? क्योंकि वही सुपरवाइजर है तो सुपरवाइज करेगा ट्रेन आगे से पीछे तक सही है कि नहीं, पानी वानी है कि नहीं, है ना? सारी व्यवस्थाएँ ठीक हैं कि नहीं? तो he will saunter to the rear वो आगे से लेके पीछे तक तेजी से जाता है। He has been busy in the luggage van और भाई बिजी कहाँ थे वो? आ, क्यों नहीं दिखाई दे रहे थे अभी तक? क्योंकि वो लगेज वैन में बिजी थे, व्यस्त थे। उसको देख रहे थे भाई सबका सामान ठीक ठाक रख दिया गया है कि नहीं पैसेंजर्स का। तो देखिए शुरू से लेकर आखिर तक सारे काम, छोटे से लेकर बड़े तक सारे काम इन्हीं के सुपरविजन में होने हैं, Skimbleshanks के सुपरविजन में होने। तो सबसे पहला उन्होंने देखा कि लगेज वैन में वो बिजी थे और देख रहे थे कि सभी का सामान सुरक्षित है कि नहीं। तो ये चीज़ें नोट करते जाइएगा कि क्या क्या काम करते हैं Skimbleshanks महोदय। He gives one flash of his green glass green eyes.
अब मैंने आपको बताया था कि ट्रेन का सिग्नल ग्रीन होता है, तभी तो ट्रेन बढ़ती है। अब इन महाशय की जो आँखें हैं वो हरी हैं, glass green eyes. He gives, वो देते हैं, वन फ्लैश, एक बार चमकाते हैं, of his glass green eyes, अपनी कांच वाली हरी आँखें। तो उनकी जो आँखें हैं वो कांच की जैसी हैं और हरे रंग की हैं। तो एक बार वो फ्लैश होती हैं, चमकती हैं और एंड द सिग्नल गोज, और सिग्नल चला जाता है, ऑल क्लियर, कि सब कुछ ठीक ठाक है। मैंने आपको बताया अभी लगेज वैन से वो आए थे, आगे से लेके पीछे तक उन्होंने सॉन्टर किया, यानी तेजी से मुआयना किया, निरीक्षण किया और फिर अपनी हरी आँखें चमकाई, फ्लैश की और सबको पता चल गया कि ऑल क्लियर, सब कुछ ठीक ठाक है उनकी हरी आँखों से, और सिग्नल मिल गया ट्रेन को। And we are off at last for the northern part, और फिर हमारी ट्रेन चल दी। वी आर ऑफ, हम चल दिए, एट लास्ट अंत में, फाइनली हम चल दिए, फॉर द नॉर्दर्न पार्ट, उत्तरी भाग की ओर, of the northern hemisphere. Northern hemisphere जो हमारी धरती है उसको जब आप इक्वेटर से काटते हैं, मतलब <laughs> वैसे हम नहीं काट सकते, लेकिन जो इक्वेटर एक लाइन है वो हमारी धरती को दो भागों में बांटती है। तो जो ऊपर का हेमिस्फीयर है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाला सदर्न हेमिस्फीयर। तो आपको मालूम है कि यूरोप नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, ऊपर की तरफ आता है। तो हम किधर चल दिए, नॉर्दर्न पार्ट को चल दिए, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के, यानी हम जहाँ पर हैं यूरोप में वहाँ के से और नॉर्थ की तरफ चल दिए, है ना। ठंड बढ़ती जाती है जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ जाते हैं तो और मौसम ठंडा होता जाता है, तो और नॉर्थ की तरफ हम चल दिए, हमारी ट्रेन चल दी। You may say that by and large it is Skimble who is in charge. You may say, आप कह सकते हैं, that by and large मतलब कुल मिलाकर, completely, totally. It is Skimble, मतलब ये स्किम्बल ही है, who is in charge, जो कि इंचार्ज है, मालिक है, of the sleeping car express. Sleeping car express है, यानी ये जो ट्रेन है, जैसे आपने देखा हो ना ट्रेन में हमारे जो स्लीपर क्लास होता है तो उसमें सो कर जाते हैं लोग, तो उस पर लिखा होता है ना स्लीपर क्लास। तो ये भी स्लीपिंग कार एक्सप्रेस है, इसको नोट कर लीजिएगा, आपसे पूछा जाएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में। तो स्लीपिंग कार एक्सप्रेस के वो इंचार्ज हैं, मालिक हैं। From the driver and the guards to the bagman playing cards, और उनको देखभाल किस किस की करनी होती है। देखिए अभी तो उन्होंने लगेज वैन को देखा, फिर पूरी कार का निरीक्षण किया, उसके बाद ग्रीन सिग्नल भी दिया, और अब देखिए वो क्या कर रहे हैं, फ्रॉम द ड्राइवर, ड्राइवर से लेकर टू द गार्ड्स, गार्ड्स तक। ड्राइवर को भी उन्हें देखना है, गार्ड्स को भी उन्हें देखना है, और किसको देखना है, टू the bagman. Bagman जो बैग्स को देखते हैं, लोगों के लगेज को संभालते हैं, प्लेइंग कार्ड्स। अब वो ट्रेन में खाली बैठे बैठे क्या करें, तो वो कार्ड्स खेलते रहते हैं, ताश खेलते रहते हैं। तो वो जो बैगमैन हैं, लोगों के बैग उठाने वाले, वो कार्ड्स खेल रहे हैं, उनकी भी देखभाल, उनको भी सुपरवाइज करना है, उन पर भी निगरानी करनी है, नज़र रखनी है किसको, स्किम्बल शैंक को।
He will supervise them all he will supervise them all वो उन सब का निरीक्षण करेंगे। कौन? Skimbleshanks मोर और लेस कम या ज़्यादा, है ना? किसी पर ज़्यादा नज़र रखनी है, किसी पर कम नज़र रखनी है। वो ताश खेल रहे हैं तो खेलने तो चलो कोई नहीं, लेकिन कुछ चीज़ जैसे ड्राइवर को झपकी ना आ जाए, ड्राइवर को झपकी आ गई तो मतलब बस में तो बहुत ही वो, वो तुरंत हादसा हो जाता है। ट्रेन में तो चलो एक बार को मार लेगा ड्राइवर, जो लोको पायलट होता है, ड्राइवर क्या बोलते हैं उसको, लोको पायलट बोलते हैं, तो वो एक बार को झपकी मार सकता है क्योंकि ट्रेन तो अपने ट्रैक पर जा रही है, पटरी पर जा रही है। लेकिन फिर भी ये सुपरवाइज करते हैं, ध्यान रखते हैं कि झपकी ना आए, सोए नहीं ड्राइवर। तो he will supervise them all more or less, तो किसी को कम किसी को ज़्यादा सुपरवाइज करते हैं वो। Down the corridor he paces and examines all the faces. तो डाउन द कॉरिडोर बीच में जो जगह होती है ना, दोनों साइड सीट्स होती हैं, बीच में गली होती है ट्रेन के कंपार्टमेंट में, तो उस कॉरिडोर में ही पेसेस, वो घूमते रहते हैं। ये कौन? Skimbleshanks एंड एग्जामिन्स, और निरीक्षण करते हैं ऑल the faces, सारे चेहरों का, यानी जो ट्रैवलर्स हैं, जो पैसेंजर्स हैं, उनमें कहीं कोई बदमाश तो नहीं है, है ना, कहीं कोई डाउटफुल व्यक्ति तो नहीं है, तो सारे फेसेस का वो निरीक्षण करते हैं। Of the travellers in the first and the third, यानी जो ट्रैवलर्स हैं, जो पैसेंजर्स हैं, यात्री हैं, चाहे वो फर्स्ट क्लास के हों चाहे थर्ड क्लास के हों। आपने देखा होगा कि एक जनरल बोगी होती है, एक फर्स्ट क्लास होती है, सेकंड क्लास होती है, थर्ड क्लास होती है, तो सारी बोगीज़ में ट्रैवलर्स का, यात्रियों का वो निरीक्षण करते हैं, उनके चेहरे देखते हैं। He establishes control by a regular patrol, और वो ही एस्टेब्लिशेस माने वो स्थापित करते हैं, कंट्रोल माने नियंत्रण, बाय अ रेगुलर पेट्रोल यानी लगातार पेट्रोल करके, पेट्रोल यानी जो पुलिस देखी हुई ना पेट्रोल करती है, हिंदी में अगर बोले तो गश्त लगाना, गश्त करती है ना पुलिस, तो वो पुलिस की तरह रेगुलर गश्त लगाते रहते हैं, इधर से उधर घूमते रहते हैं। And he would know at once, और वो तुरंत जान जाएँगे, एट वंस माने तुरंत, he would know at once if अगर एनीथिंग अकर्ड, कोई भी चीज़ होती है, कोई भी घटना होती है, है ना, जो नहीं होनी चाहिए, ऐसा कुछ भी घटित होता है तो उनको तुरंत पता चल जाता है। He will watch you without winking, he will watch you, वो तुम पर नजर रखेगा, विदाउट विंकिंग बिना पलक झपकाए। एंड he sees, और वो देखता है, what you are thinking, कि आप क्या सोच रहे हो, मतलब सिर्फ आप क्या कर रहे हो इतना ही नहीं, बल्कि क्या सोच रहे हो वो भी वो देख सकता है। क्या कैपेबिलिटीज हैं, देख रहे हैं आप Skimbleshanks की। तो जब कैपेबिलिटीज की बात होगी और आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, है ना, कि क्या कैपेसिटीज हैं भैया, क्या एबिलिटीज हैं Skimbleshanks की, तो आप बताएँगे कि हम क्या कर रहे हैं वो तो सभी देख सकते हैं, लेकिन हम क्या सोच रहे हैं ये भी देख सकते हैं Skimbleshanks। तो ये रिमार्केबल चीज़ है, बहुत नोटेबल चीज़ है, तो ये आप नोट कीजिएगा। And it's certain that he doesn't approve of hilarity and riot, so the folk are very quiet.
एंड it's certain और ये पक्का है, और ये निश्चित है दैट के ही डजेंट अप्रूव वो अप्रूव नहीं करते मतलब उनको पसंद नहीं है, वो परमिशन नहीं देते, है ना? परमिट नहीं करते। किस चीज़ को? ऑफ़ हिलेरिटी हिलेरिटी माने वो खिल, खिलखिला के हंसना और हा हुल्लड़ करना एंड रायट माने आपस में झगड़ना। तो भाई पैसेंजर्स आपस में हा हुल्लड़ नहीं कर सकते, झगड़ नहीं सकते ट्रेन में। इस बात की वो अप्रूव नहीं करते, इस बात की वो परमिशन नहीं देते, इस बात की वो इजाज़त नहीं देते। सो, इसलिए the folk जो लोग हैं जो पैसेंजर्स हैं जो यात्री हैं आर वेरी क्वाइट वो बहुत शांत रहते हैं। When Skimble is about and on the move तो कब शांत रहते हैं? व्हेन जब स्कम्बल इज़ स्कम्बल होते हैं अबाउट माने आसपास एंड ऑन द मूव और वो मूव कर रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं, गश्त कर रहे होते हैं तो सारे यात्री एकदम शांत होते हैं, क्योंकि उनको हा हुल्लड़ बिल्कुल पसंद नहीं है। You can play no pranks with Skimbleshanks देखो you can play no pranks आप कोई प्रैंक नहीं कर सकते, आप कोई मज़ाक नहीं कर सकते विद स्किम्बल शैंक्स स्किम्बल शैंक्स से। He is a cat that can not be ignored वो ही मतलब फीमेल कैट नहीं है, मेल कैट है। तो ही is a cat वो एक बिल्ला है। That can not be ignored जिसको कि अनदेखा नहीं किया जा सकता। आप उनको इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते। सो नथिंग गोज रॉन्ग और इसीलिए कोई भी चीज़ गलत नहीं होती, कोई भी चीज़ इधर उधर नहीं होती। On the Northern Mail Northern Mail में when स्कम्बल शैंक्स अबोर्ड जब स्कम्बल शैंक उस पर सवार होते हैं, है ना, नॉर्दर्न मेल पर जब स्कम्बल शैंक भी सवार होते हैं तो कुछ भी इधर उधर कुछ भी गड़बड़ झाला नहीं होता। ओह it's very pleasant when you have found your little den. ओह अरे it's very pleasant ये बड़ा खुशगवार होता है। When you have found जब आपको मिल जाता है your little Dane आपका छोटा सा डेन आपकी छोटी सी गुफा, यानी आपकी अपनी सीट, है ना। आपने देखा होगा कि जो रिजर्व्ड होती हैं सीट्स, उनमें खासकर फ़र्स्ट क्लास में आपकी अपनी ही एक सीट चारों तरफ़ से बंद होता है, आपका अपना केबिन टाइप का होता है। तो आपकी अपनी गुफा जब आपको मिल जाती है तो आप बड़े खुशगवार होते हैं। With your name written up on the door, जब आपका नाम लिखा होता है ऑन the door, दरवाजे पर। हालाँकि आ, हो सकता है कि जिस वक्त ये कविता लिखी गई है उस वक्त वैसे ही व्यवस्था ना हो जैसी आजकल ट्रेन में होती है। आजकल तो सुबहान अल्लाह बहुत ही अच्छी व्यवस्था होती है। मतलब आपकी जो सीट है वो सिर्फ़ आपकी है होती है। आ, लेकिन उस वक्त भी कम से कम जो बोगी है उसके बाहर तो आपका नाम लिखा होगा उस लिस्ट पर और आपका रिजर्वेशन हो रखा है तो आपकी सीट होगी। तो वहाँ your little Dane पूरी हो सकता है पूरे कंपार्टमेंट के लिए आया हो। और आपके ऑन the door दरवाजे पर आपका नाम लिखा हुआ है। And the berth is very neat और जो बर्थ है आपकी जो सीट है वो वेरी नीट बहुत साफ़ सुथरी है with a newly folded sheet और उस पर अभी अभी साफ़ सुथरी धुली धुलाई नई फोल्ड की हुई, तह की हुई शीट रखी है, चद्दर रखी है भैया। <coughs> ओढ़ लेना सफ़र में, ठंड लगे तो। And there not a speck of dust on the floor आए हाय, हमारी ट्रेन्स में तो खूब गंदगी होती है, <laughs> हम लोग खुद ही कर देते हैं। लेकिन यहाँ देखिए and there's not a speck एक स्पेक माने एक कण भी नहीं है। है ना, एक पार्टिकल भी नहीं है ऑफ़ डस्ट धूल का ऑन the floor फर्श पर। There is every sort of light you can make it dark और ब्राइट अरे वाह, बड़ी अच्छी व्यवस्था है ये तो। There is every sort sort माने काइंड टाइप ऑफ़ लाइट रोशनी की। तो जो रोशनियाँ हैं इस कंपार्टमेंट में, हर तरह की रोशनियाँ हैं। You can make it dark और ब्राइट आप उन अपने रोशनी को, अपनी लाइट को, है ना, जो बल्ब लगा हुआ है या ट्यूब लाइट लगी हो, उसको डार्क कर सकते हैं, ब्राइट कर सकते हैं, चाहे तो धीमा कर सकते हैं, चाहे तो तेज कर सकते हैं। ये तो ज़बरदस्त व्यवस्था है भाई। There's a handle that you turn to make a breeze और भाई देयर्स अ हैंडल एक हैंडल भी है that you turn जिसको आप घुमा सकते हैं टू मेक अ ब्रीज यानी एक खुशनुमा हवा के लिए। यानी आपको हवा चाहिए तो भाई खोल लो, नहीं चाहिए तो बंद कर लो और हल्का सा खोल लो, हल्की सी हवा चाहिए। ब्रीज क्या होती है? बड़ी खुशबूदार और अच्छी हवा होती है जो आपको अच्छी लगती है है ना? एक होती है गेल होती है, स्टॉर्म होता है, वो आपको अच्छे नहीं लगते और ब्रीज अच्छी लगने वाली हवा होती है, सूदिंग एयर होती है। तो आप सूदिंग एयर लेना चाहें तो उसके लिए एक हैंडल लगा हुआ है, थोड़ा सा घुमाइए, हवे, हवा के मजे लीजिए। There is a funny little basin और एक बड़ा छोटा सा फनी मतलब खूबसूरत सा बेसन है है ना, देख के आपको अच्छा लगता है। फनी क्या होता है, जिसको देख के आप मुस्कुरा देते हैं, है ना, कोई चीज़ आपको अच्छी लगती है तभी तो आप मुस्कुराते हैं, तभी तो वो आपके लिए फनी होती है। तो एक बड़ा खूबसूरत सा बेसिन है। You are suppose to wash your face in, और जिसमें you are suppose to, ऐसा आपसे उम्मीद की जाती है कि आप उसमें to wash your face in, आप उसमें अपना चेहरा धोएँगे।
And a crank to shut the window if you sneeze. And a crank और एक कड़ी है, जो खिड़की है वहाँ पर एक कड़ी है टू शट द डोर, या फिर हैंडल आप कह सकते हैं कि आप टू शट द विंडो, आप खिड़की को बंद कर सकते हैं। इफ यू स्नीज, आक्षी, अगर आपको ठंड लग गई और आपको आई छींक तो आप उसको बंद कर दीजिए खिड़की को, वो भी व्यवस्था है। Then the guard looks in politely, और फिर देखिए गार्ड आएगा और अंदर झांकेगा और बड़ी पोलाइटली, बड़ी विनम्रता से आपको ही तरफ झांकेगा और एंड विल आस्क यू, और आपसे पूछेगा वेरी ब्राइटली, बड़े मुस्कुराते हुए, है ना, स्माइलिंग फेस के साथ। Do you like your morning tea weak और स्ट्रॉन्ग? क्या आपको अपनी जो सुबह की चाय है वो वीक पसंद है या स्ट्रॉन्ग? वीक होती है जिसमें कम पत्ती पड़ी हो, स्ट्रॉन्ग जिसमें खूब ढंग से अच्छी सी पत्ती पड़ी हो, काली काली लाल लाल चाय। तो आपको कैसी चाय पसंद है, हल्की या strong? But Skimbles just behind him, और ये जो गार्ड आया है ये अकेला नहीं आया है, कहीं गलती ना कर दे आपसे पूछने में, कुछ गड़बड़ घोटाला ना कर दे, इसलिए स्किम्बल शैंक उसके जस्ट पीछे हैं। But Skimbleshanks, Skimbles just behind him, उस गार्ड के बिल्कुल पीछे स्किम्बल हैं। And was ready to remind him, और स्किम्बल तैयार थे उसको रिमाइंड कराने के लिए, याद दिलाने के लिए। अगर वो भूल जाए, आपके लिए ऐसे ही चाय ले आए, आप पीते हैं स्ट्रॉन्ग और वो ले आए लाइट, तो उसको याद दिलाने के लिए स्किम्बल जस्ट उसके पीछे ही थे, भूल न जाना भाई। For Skimble won't let anything go wrong, for क्योंकि Skimble won't let anything go wrong, वो कोई भी चीज गलत नहीं होने देंगे। And when you creep into your cosy berth, and when और जब, यू आप, क्रीप माने चुपके से सरक के जाते हैं, इनटू योर कोजी, कोजी माने कंफर्टेबल बर्थ, सीट में, अपनी आरामदायक सीट में जब आप सरक जाते हैं, लुढ़क जाते हैं, है ना, लेट जाते हैं, and pull up the counter pane, and pull up और ऊपर खींच देते हैं, द काउंटर पेन, पेन होता है वो जो शीशा होता है, खिड़की के शीशे को ऊपर कर देते हैं, है ना, बाहर से आप हवा आ रही है, आपको नहीं अच्छा लग रहा तो उस खिड़की के शीशे खींच देते हैं आप। You ought to reflect that it's very nice to know that you won't be bothered by mice. You ought to know, You ought to ought to का मतलब होता है चाहिए। रिफ्लेक्ट माने सोचना। आपको ये सोचना चाहिए दैट इट्स वेरी नाइस कि ये तो बहुत ही बढ़िया है। टू नो ये जानना that you won't be bothered कि आपको कोई भी टेंशन नहीं दी जाएगी, आपको कोई कष्ट नहीं दिया जाएगा बाय माइस चूहों के द्वारा। भाई स्कम्बल शैंक जब हैं बिलौटे महाराज तो आपको कोई चूहा कैसे परेशान कर सकता है? तो ट्रेन में अक्सर आपने देखा होगा रेलवे स्टेशन पर बड़े भयानक मोटे मोटे चूहे होते हैं। तो आपको चूहों से बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बॉदर होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्कम्बल शैंक है ना, कोई भी चूहा दिखा तो तुरंत मार के खा जाएँगे। You can leave all that आप छोड़ सकते हैं, वो सारी टेंशन आप छोड़ सकते हैं टू the railway cat यानी Railway Cat के लिए। The cat of the railway train जो कैट है रेलवे ट्रेन की Skimbleshanks वो अपनी सारी टेंशन आप उनके लिए छोड़ सकते हैं, वही संभाल लेंगे। तो देखा आपने कितनी मज़ेदार पोइम थी। वैसे T.S. Eliot की जो पोइम्स मैं पढ़ाती हूँ, वो बहुत सीरियस पोइम्स होती हैं और बिल्कुल बच्चों के लिए समझना उनको मुश्किल होता है, डिफ़िकल्ट पोइम्स होती हैं। एक पोइम मैंने the hollow man पढ़ाई है, एक love song of J Alfred Prufrock पढ़ाई है, दोनों T.S. Eliot की हैं और बहुत अच्छी खासी पोइम्स हैं। लेकिन ये पोइम एकदम अलग है, है ना, टोन एकदम अलग है, वो बहुत सीरियस पोइम्स हैं और ये एकदम से लाइट पोइम है। T.S. Eliot वैसे अपने सीरियस राइटिंग के लिए जाने जाते हैं। मर्डर इन द कैथेड्रल उनका बहुत फेमस पोइटिक ड्रामा है, उसका जो थीम है बहुत ही सीरियस है। तो ये अगर आप मर्डर इन द कैथेड्रल पढ़ लें और फिर इसको पढ़ें तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये उसी T.S. Eliot ने लिखी है ये पोइम भी। तो चलिए, मुझे उम्मीद है पोइम आपको पसंद आई होगी। वीडियो में यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।